Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं ट्रिक टू फाइंड इमेज, मतलब कि थ्री में अगर आपके पास कोई पॉइंट बैठा हुआ है और आपको अगर किसी प्लेन में इस पॉइंट के फुट निकालने हैं, कोऑर्डिनेट्स ऑफ फुट, या इसके रिस्पेक्ट में आपको इमेज निकालनी है, तो आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त शॉर्ट ट्रिक जो कि आपका मिनटों का काम सेकंड्स में कर देगी। आइए देखते हैं शॉर्ट ट्रिक। तो ये देखिए, सबसे पहले हम फाइंड करेंगे क्या, foot of the perpendicular. Okay, आपके पास दिया गया है एक पॉइंट है x one y one z one और इसके सामने एक प्लेन है, ओके, और सामने एक प्लेन रखा हुआ है। आपको निकालना है कि इस पॉइंट के फुट ऑफ परपेंडिकुलर क्या होंगे। तो मैंने मान लिया कि इसके फुट ऑफ परपेंडिकुलर है क्या, एच है, के है और क्या है, जी है। तो चलिए यहाँ पे मैंने कैपिटल जी ले रखा है, उससे आप परेशान मत होइए। चलिए मैं इसको कैपिटल कर देता हूँ। तो कैसे निकालेंगे फुट ऑफ परपेंडिकुलर के लिए, शॉर्ट ट्रिक नोट करिए, ये लिखिए शॉर्ट ट्रिक। ओके, तरीका क्या होता है देखिए, तरीका ये होता है कि आपके पास पॉइंट दिए गए हैं एक्स वन वाई वन और जेड वन। ओके, तो वैसे क्या होता था फॉर्मूले में x minus x one, but यहाँ पे एच है तो h minus x one, k minus y one और g minus z one upon capital A capital B capital C. Capital A capital B capital C क्या है, इस प्लेन के नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज हैं। तो अपॉन में capital A capital B capital C. Okay, तो मैं लिखते भी जाता हूँ साथ साथ में। तो h minus x one, okay, h minus x one equal to small k minus y one equal to small g, small g की जगह कैपिटल जी रखा है, minus z one upon capital A capital B capital C is equal to minus लगाना ना भूलें, और ये जो x one y one z one है इसको प्लेन में पुट कर दें। तो एक्स की जगह एक्स वन, वाई की जगह वाई वन, जेड की जगह जेड वन, वैसे ही जैसे डिस्टेंस निकालते थे, तो A x one plus B y one plus C Z one और क्या है प्लस का डी, मतलब ये पूरा का पूरा equation A B C D की फॉर्म में रख दीजिए। अपॉन में under root A square plus B square plus C square नहीं लगेगा, केवल स्क्वायर रहेगा। डिस्टेंस के फॉर्मूले में रूट आता है बट यहां नहीं आता है, याद रखिएगा। ओके, क्योंकि कोऑर्डिनेट्स में रूट जैसी कोई चीज नहीं आती है, तो A square plus B square plus C square. Okay done. तो ये हो गया आपको क्या निकालने का फॉर्मूला, फुट ऑफ परपेंडिकुलर निकालने का फॉर्मूला। तो एक बार मैं फिर से इस फॉर्मूले को आपके लिए लिख देता हूं जिससे कि आप कंफर्म कर लें। तो फॉर्मूला क्या होता है, h minus x one equal to y, नहीं वहीं भाई यहाँ पे k minus y one equal to g minus z one upon A capital B capital C capital is equal to, यहाँ पे क्या आता है माइनस आएगा, माइनस के बाद A x one plus B y one plus C Z one plus D, जो भी आपका प्लेन था, अपॉन में A square plus B square plus C square. ये होता है क्या, ये होता है हमारा फुट ऑफ परपेंडिकुलर का फॉर्मूला, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप जो है फुट ऑफ परपेंडिकुलर इससे निकाल सकते हैं।
चलिए, अब इसके बाद फुट ऑफ़ परपेंडिकुलर के बाद अगर आपको इमेज निकालनी हो तो इमेज कैसे निकालेंगे? ये देखिए इमेज निकालनी हो तो करना कुछ नहीं है, केवल आपको यहाँ पर टू लगा देना है, ओके? तो इमेज के लिए केवल आपको क्या करना है, यहाँ पे टू लगा देना है, बाकी सारा फॉर्मूला वैसे का वैसे ही है। तो ये देखिए मैंने इमेज के लिए ट्रिक ऑलरेडी लिख रखी है यहाँ पे कि image of a point x one y one z one with respect to the plane A x plus B y plus C z plus d equal to zero. So क्या बनेगा? H minus x one upon a equal to k minus y one upon b equal to g minus z one upon c equal to minus का टू। याद रखिएगा इमेज के लिए टू आएगा और फुट ऑफ़ परपेंडिकुलर के लिए टू नहीं आएगा, बाकी की सारी चीजें सेम टू सेम है। इस तरीके से आप इमेज निकाल सकते हैं। तो चलिए कॉन्फिडेंस लेने के लिए करते हैं एक सवाल। Okay, so we have the question, find the image of the point 357 with respect to the plane this. So पहले सबसे पहले इस प्लेन को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लीजिए, 2x plus y plus z minus six equal to zero. Now शुरू हो जाइए, h minus थ्री अपॉन पहला डायरेक्शन रेशियो टू है, फिर दूसरा वन है, फिर वन है, टू वन वन पहले ही लिख दो, फिर h minus three k minus five and g minus seven equal to minus two. क्यों? क्योंकि इमेज निकाल रहे हो इसलिए minus two. A x one plus b y one plus c z one plus d, तो ए एक्स वन की जगह थ्री है, बी वाई वन की जगह कितना है वन ही है, तो बी की जगह तो यहाँ वन है तो वी वाई की जगह फाइव आ जाएगा, जेड की जगह सीधे सेवन उधर आएगा और minus six upon under root a square, under root नहीं भाई, a square plus b square plus c square, under root मत लगा देना, डिस्टेंस में आता अंडर रूट, देखो मैं भी बोल रहा हूँ गलती हो जाती बार बार। ओके, तो याद रखना अंडर रूट नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, अंडर रूट नहीं लगेगा। Okay, two square four plus one plus one, तो h minus three upon two, k minus five upon one, g minus seven upon one equal to minus two, solve कर दीजिए, टू थ्री जा six, five six plus five plus seven twelve, minus six, six से सिक्स कैंसिल, अपॉन में कितना आ गया सिक्स आ गया थ्री, तो टू थ्री बच गया नीचे। ओके, और three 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 क्या हो गया भाई, सिक्स से सिक्स कैंसिल हो गया था और अच्छा ऊपर ट्वेल्व था, तो टू थ्री जा सिक्स एंड टू फोर जा टू सिक्स जा ट्वेल्व, ठीक है ठीक है ठीक है, ओके क्लियर है। सिक्स से आपने दो बार कैंसिल कर दिया और दो का मल्टीप्लाई हो गया तो कितना आ गया माइनस फोर, सही आप करेंगे तो आ भी जाएगा, देख लीजिएगा, तो माइनस फोर आ गया है। अब बारी बारी से कंपेयर कर दीजिए, एच को माइनस फोर से इससे कंपेयर कर दीजिए, तो जब आप इसको कंपेयर करेंगे फर्स्ट टाइम इससे तो h minus three upon two equal to minus four, तो टू फोर जा कितना हो जाएगा माइनस का एट और माइनस एट प्लस थ्री कितना हो जाएगा माइनस का फाइव। इस तरीके से के आ जाएगा और इसी तरीके से जी आ जाएगा, तो आपकी इमेज कितनी निकल रही है minus five one and three. तो इस तरीके से आप जो है इमेज निकाल सकते हैं। ये रहा आपका इमेज का concept. Okay done, thank you so much.